हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम देखने वाले हमारे Vertical Income Statement या जिसे हम कहते हैं रेवेन्यू स्टेटमेंट का वर्टिकल फॉर्मेट का क्वेश्चन। ठीक है, तो आइए देखते हैं सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया है। The following balances appear in the books of Bhushan for the year ended 31 March 2017 and you are required to prepare revenue statement. तो रेवेन्यू स्टेटमेंट का मतलब ही है आपका वर्टिकल प्रॉफिट एंड लॉस आपको बनाना है, जिसे हम Vertical Income Statement भी कहते हैं। ठीक है, इन वर्टिकल फॉर्म आपको बोला है। तो यहाँ पे आपको देखिए सारी चीज़ें दी हुई है और इससे हमें जो है वर्टिकल फॉर्मेट में रेवेन्यू स्टेटमेंट यानी इनकम स्टेटमेंट बनाना है। ठीक है, अब सम स्टार्ट करने से पहले बैलेंस शीट की तरह ही यहाँ पर भी हम पहले कौन से एलिमेंट कौन से हेडिंग में आएंगे वो डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो जिससे हमें जब लिखने जाएंगे तो ईजी हो जाएगा। ठीक, सो इसका सोल्यूशन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने इसका कंसेप्ट का वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप कंसेप्ट का वीडियो देख ले, जहाँ पर हमने Vertical Balance sheet का फॉर्मेट और Vertical Income Statement का फॉर्मेट इन डिटेल एक्सप्लेन किया है। इस लेक्चर का वीडियो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, you can check it out. तो अब शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। तो पहले कौन सा एलिमेंट कौन से हेडिंग में जाएगा हम वो देखते हैं। तो पहला आपको दिया हुआ है यहाँ पर ओपनिंग स्टॉक, तो ये कौन से हेडिंग में आ जाएगा हमारा COGS। उसके बाद आपको दिया हुआ है net profit brought forward from previous year, right. तो ये जो नेट प्रॉफिट हम प्रीवियस ईयर से ब्रॉड फॉरवर्ड करके लाए हैं, ये हमारे फॉर्मेट में सबसे एंड में, right, net profit after tax के बाद अगर आपको याद रहेगा तो दो चीज़ें थी नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बाद, एक प्रॉफिट ब्रॉड फॉरवर्ड और आप अप्रोप्रिएशंस को हम लोग लेस करते थे, राइट। तो वहाँ पर हम लोगों को ये प्रॉफिट को लेना है, तो इसको मैं इसको छोड़ देता हूँ। नेक्स्ट आइटम पर जाते हैं, ऑफिस रेंट। ऑफिस रेंट कौन से हेडिंग में आता है? तो हमारे ऑपरेटिंग एक्सपेंस के अंदर तीन हेडिंग थे, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस, सेलिंग एक्सपेंस और फाइनेंस एक्सपेंस, राइट। तो वहाँ पर हमें एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस में लेना है, यानी कि ऑफिस एक्सपेंसेस में। ठीक है, फिर कैरेज इनवर्ड दिया हुआ है, मतलब हम लोग जब सामान ला रहे हैं तब हम लोगों को कैरेज पे करना पड़ रहा है, तो इसीलिए ये कौन से हेडिंग में आ जाएगा, COGS में। अगर कैरेज आउटवर्ड होता है तो हम सेलिंग एक्सपेंसेस लिखते हैं, क्योंकि सेल से रिलेटेड खर्चा माना जाता है। ठीक है, जनरल रिजर्व दिया हुआ है आपको, तो ये आपका एक्चुअल में अप्रोप्रिएशन है, जो मैंने आपको बोला लास्ट में आपको लेना है नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के बाद। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अप्रोप्रिएशन, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ मैं, because ये हमें एग्जाम में करके नहीं दिखाना है, ये मैं आपको खाली मेथड एक बता रहा हूँ, ये इससे हमें ईजी हो जाएगा। एग्जाम में तो हमें खाली वर्टिकल फॉर्मेट ही बनाना है, ठीक है ना। वेजेस जो है हमारा COGS में आ जाता है। ऑक्ट्रॉय अगेन COGS, क्योंकि रॉ मटेरियल लाने के लिए हम लोग वहाँ पे octroi, custom duty, import duty ये सब पे करते हैं, तो ये सब आपका रॉ मटेरियल से रिलेटेड खर्चा है, तो ये आपका COGS का पार्ट हो जाएगा। ठीक है, फिर आपको ऑफिस स्टाफ सैलरी दिया हुआ है, तो अगेन ऑफिस का खर्चा है, तो administration expenses. Audit fees again एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस में आएगा क्योंकि ऑफिस का एक्सपेंस है। एडवर्टाइजमेंट सेल्स से रिलेटेड खर्चा है तो इसीलिए सेल्स एक्सपेंस। फाइनेंस एक्सपेंस नाम में ही है फाइनेंस, राइट, तो हमारा फाइनेंस एक्सपेंस के हेडिंग में आ जाएगा। उसके बाद आपको कहा है loss on sale of asset, मतलब हमने हमारा कोई एसेट बेचा है और उससे हमें लॉस हुआ है। तो अभी एसेट बेचना हमारा कोई बिजनेस एक्टिविटी नहीं है, राइट, तो ये हमारा एक नॉन ऑपरेटिंग एक्टिविटी है और उसमें हमें लॉस हुआ है, तो इसे हम कहेंगे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस, राइट। तो आपको याद है आपके प्रॉफिट आफ्टर इंटरेस्ट के बाद हम लोग नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स को कंसीडर करते थे, तो वहाँ पर हम इसे लेंगे, ठीक है। फिर आपको डेप्रिसिएशन दिया है। अब यहाँ पे देखिए नॉर्मली हम जो फाइनल Accounts में डेप्रिसिएशन करते हैं तो डेप्रिसिएशन को हम प्रॉफिट एंड लॉस में लिखते हैं, राइट। बट यहाँ पर आपको याद रखना है कि अलग अलग हेडिंग्स है, तो आपको याद रखना है कि जो है डेप्रिसिएशन फैक्ट्री के एसेट्स पे होगा उसको हम COGS में लिखेंगे, जो ऑफिस के एसेट होंगे उसका डेप्रिसिएशन हम एडमिनिस्ट्रेशन में दिखाएंगे, और जो सेल्स रिलेटेड कोई एसेट अगर है हमारे है, राइट, जो सेल के लिए यूज़ होते हैं तो उनका एसेट, उनका डेप्रिसिएशन जो है वो हम लोग सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस में शो करेंगे। तो यहाँ पर आपको जो दिया गया है प्लांट एंड मशीनरी का डेप्रिसिएशन आपको कहाँ लेना है, COGS में। इसके बाद फर्नीचर आप कहाँ पे लेंगे, ऑफिस का एसेट है तो इसके लिए ये एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस में आएगा। डिलीवरी वैन आपका सेलिंग एक्सपेंस में आएगा, ठीक है। उसके बाद आपको सेल्स रिटर्न दिया हुआ है तो इसे हम लोग क्या करते हैं, सेल्स में से लेस करते हैं खाली, राइट। तो हमारा सबसे पहला आइटम जो इनकम स्टेटमेंट में आता है सेल्स, उसमें से हम इसको लेस करने वाले हैं, ठीक है। फिर आपको दिया है profit on sale of investment, right. तो ये अगेन आपका नॉन ऑपरेटिंग इनकम है क्योंकि ये आपका मेन बिजनेस एक्टिविटी नहीं, नहीं है इन्वेस्टमेंट्स बेचना, राइट। बट इससे आपको फ़ायदा हुआ है तो इसीलिए ये आपका नॉन ऑपरेटिंग इनकम में आ जाएगा, ठीक है। फिर आपको लॉस बाय फायर हुआ अगेन, तो ये आपका नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस कहलाएगा। क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है आपका, राइट। तो क्लोजिंग स्टॉक क्या होता है, हम COGS में सारी चीज़ें ऐड करने के बाद उसमें लास्ट जो है क्लोजिंग स्टॉक माइनस करते हैं, तो COGS में आ जाएगा ये। परचेस अगेन COGS का पार्ट है। पोस्टेज टेलीग्राम ऑफिस का एक्सपेंस है हमारा, एडमिनिस्ट्रेशन में डालेंगे। प्रोविजन फॉर टैक्स, राइट, मतलब एक्चुअल में हमारे ये टैक्स का अमाउंट है, तो हमारे फॉर्मेट में, राइट, हमारे नॉन ऑपरेटिंग आइटम होने के बाद हम लोग टैक्स माइनस करते हैं, राइट। तो यहाँ पे ये जो प्रोविजन फॉर टैक्स दिया है वो हमें लेस टैक्स करके लेना होगा बाद में, ठीक है। उसके बाद उन्होंने कहा है dividend on shares held, right, तो ये क्या होगा अगेन हमारा नॉन ऑपरेटिंग इनकम, क्योंकि डिविडेंड मिलना ये हमारा मेन बिजनेस इनकम नहीं है, राइट। उसके बाद कैरेज आउटवर्ड दिया हुआ है, सेलिंग एक्सपेंस रहेगा हमारा, राइट। कैरेज इनवर्ड हम COGS में लिखते हैं, कैरेज आउटवर्ड हमारा सेल से रिलेटेड खर्चा है। फिर ware house expense, again ware house भी हमारा गुड्स को स्टोर करने के लिए है फॉर फ्यूचर सेल, तो इसीलिए ये भी हमारा सेलिंग एक्सपेंस में आएगा। और बाद में हमें इंपोर्ट ड्यूटी दिया हुआ है, यानी कि गुड्स हम जब मंगा रहे हैं, इंपोर्ट कर रहे हैं तब की बात है, तो इसीलिए ये भी किस में आ जाएगा हमारा COGS में आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गए हमारे सारे हेडिंग डिस्कस करके। अब हम लोग vertical balance sheet, sorry vertical profit and loss का फॉर्मेट बनाकर, राइट, एक एक चीज़ों को उनके उनके जगह पर लिखना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं कंपनी का नाम लिख देता हूँ, भूषण लिमिटेड।
इसके बाद नेक्स्ट जो है हम लोग ऊपर लिखेंगे हमारा vertical income statement for the year ended thirty first March two thousand seventeen. यहाँ पे हम टेबल बना लेंगे हमारा, राइट, और ऊपर पर्टिकुलर्स अमाउंट, यहाँ पर भी पर्टिकुलर्स अमाउंट लिख देता हूँ मैं, ठीक है। अब सबसे पहले हम लोग Vertical Income Statement में क्या लेते हैं, वो होता है हमारा सेल्स, राइट। अब यहाँ पे बैलेंस शीट की तरह दो साइड तो है नहीं, यहाँ पर हमें सेल्स से लेकर प्रॉफिट तक पहुँचना है, ठीक है। तो हम लोगों को सेल्स में से जो भी हमारी सारी चीज़ें हैं वो एडजस्ट करनी है, लेस करते जाना है मोस्टली, राइट। तो पहले हम लोग ग्रॉस सेल्स का अमाउंट लेंगे, राइट। तो हमें सेल्स कितना दिया हुआ है देखिए, सिक्स लाख ट्वेंटी थाउजेंड। इसमें से मैं रिटर्न्स, सेल्स रिटर्न अगर दिया है तो हम लोग माइनस करते हैं। तो यहाँ पर हमने देखा था ऑलरेडी सेल्स रिटर्न दिया था हमें, तो हम लोग सेल्स रिटर्न माइनस कर देंगे। अब जब आप सेल्स में से सेल्स रिटर्न माइनस करते हो तो आपको क्या मिल जाता है, नेट सेल्स मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिक्स लाख ट्वेंटी में से ट्वेंटी थाउजेंड माइनस करूँगा तो मेरा नेट सेल्स मिलेगा मुझे सिक्स लाख। इसके बाद नेक्स्ट मुझे लेना है मेरा कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। अब कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के अंदर क्या क्या चीज़ें आती है, तो सबसे पहले आता है हमारा, देखिए यहाँ पे जहाँ पे सब जगह पे हमने C O G S, C O G S, C O G S लिखा हुआ है, राइट। वो सारी चीज़ें मुझे पहले अभी सी ओ जी एस के हेडिंग के लिए लेनी है। तो पहले मैं लूँगा ओपनिंग स्टॉक, ठीक है, कितना दिया हुआ है हमें फिफ्टी थाउजेंड। उसके बाद हमें दिया हुआ है परचेस, राइट, कितना दिया हुआ है हमारा टू लैक्स। उसके बाद हमें नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, वेजेस, राइट, कितना दिया हुआ है सेवेंटी टू थाउजेंड। उसके बाद और कौन सा खर्चा है, कैरेज इनवर्ड, राइट, वो लिख देता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद ऑक्ट्रॉय फाइव थाउजेंड। उसके बाद इंपोर्ट ड्यूटी हमारा, राइट, थ्री थाउजेंड। तो ये हमने सारे एक्सपेंसेस जो है वो यहाँ पे डेबिट साइड के, सॉरी, वो सारे हमने सी ओ जी एस के इसमें लिए हैं, बराबर है। अब इसमें से मुझे क्लोजिंग स्टॉक, अच्छा और एक था हमारा depreciation, right, plant and machinery का, तो वो हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं फिफ्टीन थाउजेंड। और उसके बाद हम लोग जो है वो क्लोजिंग स्टॉक क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। तो हमें क्लोजिंग स्टॉक कितना दिया था यहाँ पे फोर्टी थाउजेंड। तो सी ओ जी एस फाइंड करने के लिए मुझे ओपनिंग स्टॉक से लेकर ये सारे अमाउंट प्लस करने हैं और उसमें से मैं सी ओ जी एस जो है, सॉरी क्लोजिंग स्टॉक जो है वो माइनस करता हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, मेरे सी ओ जी एस का आंसर मिलेगा यहाँ पे थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो ये जो थ्री लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मुझे मिला है ये मेरे किसका आंसर है, सी ओ जी एस का आंसर है। लेकिन मैं इसको ब्रैकेट में लिख क्यों लिख रहा हूँ, because मुझे सेल्स में से सी ओ जी एस को क्या करना है, लेस करना होता है, राइट। I repeat, three lakh twenty five कैसे मिल रहा है, हम लोग ये सारे वैल्यूज़ को ऐड कर रहे हैं ओपनिंग स्टॉक से लेकर डेप्रिसिएशन तक, और उसमें से क्लोजिंग स्टॉक को माइनस करते हैं तो हमें ये अमाउंट आता है। फिर हम लोग सेल्स के अमाउंट में से जो है वो ये सी ओ जी एस का वैल्यू मिला है हमें, वो माइनस करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, ग्रॉस प्रॉफिट। तो यहाँ पर मैं सिक्स लाख में से थ्री लाख ट्वेंटी फाइव माइनस करूँगा तो मेरा आंसर आ जाता है टू लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड और ये मेरा ग्रॉस प्रॉफिट मुझे मिल गया।
ग्रॉस प्रॉफिट के बाद हमारा नेक्स्ट हेडिंग क्या आता है, हम सारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस को लेस करते हैं अभी, ठीक है। तो अभी ऑपरेटिंग एक्सपेंस तीन तरीके के हैं, एडमिनिस्ट्रेशन, सेलिंग और फाइनेंस, राइट। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे हेडिंग लेता हूँ एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस, ठीक है। अब एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस में हमने ऑलरेडी यहाँ पे सब जगह पे एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस मेंशन कर दिया है, फाइनेंस एक्सपेंस मेंशन कर दिया है, सेलिंग एक्सपेंस है तो मेंशन कर दिया है, राइट। अब हमें खाली यहाँ पे लिस्ट डाउन करना है उनको। तो सबसे पहले मैं एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस में लिखता हूँ ऑफिस रेंट दिया है हमें, राइट। कितना दिया ऑफिस रेंट, फाइव थाउजेंड। उसके बाद हमें नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, राइट, ऑफिस स्टाफ सैलरी लिख रहा हूँ मैं, कितना अमाउंट है हमारा, फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद हमें दिया है ऑडिट फीस, तो वो लिख देता हूँ मैं, राइट। उसके बाद हम ले रहे हैं पोस्टेज एंड टेलीग्राम, कितना दिया हुआ है हमें पोस्टेज एंड टेलीग्राम, फाइव थाउजेंड। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा डेप्रीसिएशन ऑन फर्नीचर, राइट। यहाँ पे जो हमने देखा था एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस का, अगेन I repeat, sequence यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर आप क्वेश्चन के सीक्वेंस में लिखोगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पर मैंने ऊपर नीचे किया है, बट आप क्वेश्चन के सीक्वेंस में एक एक लेते जाओ तो आपके लिए वो ईजी रहेगा, राइट। अमाउंट कितना आ रहा है यहाँ पे टोटल एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस का एटी सिक्स थाउजेंड। इसके बाद आपको नेक्स्ट हेडिंग लेना है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंस। तो इसमें आपको सेल्स रिलेटेड कौन से कौन से खर्चे लिखे, देखिए हमने वन टू थ्री फोर, ये चार है, तो ये चारों हमें मेंशन कर देने हैं यहाँ पर। सबसे पहले मैं ले रहा हूँ एडवर्टाइजमेंट, ठीक है। उसके बाद हम लोग ले रहे हैं यहाँ पे कैरेज आउटवर्ड दिया हुआ है हमें, राइट। उसके बाद हमारा आ, हमें दिया था डेप्रीसिएशन, बराबर है, और हमारा वेयर हाउस एक्सपेंस। तो पहले वेयर हाउस एक्सपेंस लिखता हूँ और फिर हमें डेप्रीसिएशन लिख दूंगा फोर्टीन थाउजेंड। तो ये दोनों को ऐड, ये चारों को ऐड करने पर हमारा सेलिंग एक्सपेंस कितना मिल जाएगा हमें, फोर्टी नाइन थाउजेंड। उसके बाद हमारा फाइनेंस एक्सपेंस तो हमें डायरेक्टली दिया था ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, वो हमने लिख दिया। उसके बाद हमारा एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस, सेलिंग और फाइनेंस एक्सपेंस तीनों को हम ऐड कर देते हैं तो हमें टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंस कितना है वो हमारा पता चल जाएगा, ठीक है। तो eighty six plus forty nine plus twenty five से एडमिनिस्ट्रेशन, सेलिंग और फाइनेंस एक्सपेंस को ऐड कर दूंगा तो मुझे मेरा टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंस मिल जाएगा, ठीक है। अब इस ऑपरेटिंग एक्सपेंस को जो है वो मुझे क्या करना है, ग्रॉस प्रॉफिट जो हमें मिला था, राइट, that is two lakh seventy five thousand, उसमें से मैं मेरे ऑपरेटिंग एक्सपेंस को माइनस करता हूँ तो मुझे क्या मिल जाता है, मेरा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मिल जाता है यहाँ पर वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बाद आपको क्या करना होता है, तो पहले हम इंटरेस्ट माइनस करते हैं, राइट। बट इस सम के अंदर आपको इंटरेस्ट नहीं दिया था तो ठीक है, हम डायरेक्टली नेक्स्ट आइटम पर जाएंगे, हमारे नॉन ऑपरेटिंग आइटम्स लेते हैं, ठीक है। अब नॉन ऑपरेटिंग इनकम्स पहले हम लोग ऐड कर देंगे और फिर नॉन ऑपरेटिंग अगर एक्सपेंस है तो उनको माइनस करते हैं, ठीक है ना। तो नॉन ऑपरेटिंग इनकम में कौन सा कौन सा चीज़ था, देखिए यहाँ पे आपको हमने देखा था एक सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट था, राइट, डिविडेंड था, तो ये दो चीज़ें थी, ठीक है। तो प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ इन ये है इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे फर्नीचर लिखा है, इन्वेस्टमेंट आएगा, ठीक है। कितना अमाउंट है, फाइव थाउजेंड। उसके बाद डिविडेंड ऑन शेयर दिया है कितना, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। उसके बाद ये दो हमारे जो है नॉन ऑपरेटिंग इनकम है, तो इनका टोटल कितना हो जा रहा है, थर्टी। फिर हम लोग लेते हैं हमारे नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस, उनमें हमें क्या क्या दिया हुआ है, एक तो है loss on sale of asset, right, कितना दिया हुआ है वो हमें थर्टी थाउजेंड। उसके बाद हमारा नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस में एक था लॉस बाय फायर। अब इन दोनों लॉसेस को ऐड करेंगे तो टोटल कितना हो जा रहा है, थर्टी फाइव थाउजेंड हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, हमारा जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हमें मिला था उसमें पहले हम थर्टी थाउजेंड प्लस करेंगे हमारे नॉन ऑपरेटिंग इनकम का, और फिर तो उसमें से thirty five thousand non operating expense का माइनस करते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और फिर इसमें से हम क्या करेंगे, टैक्स माइनस करेंगे, कितना अमाउंट था हमारा, थर्टी थाउजेंड, ठीक है, प्रोविज़न फॉर टैक्स दिया था ना हमें, तो वो टैक्स माइनस करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, ओके। इसके बाद उसमें से आपको दो चीज़ें एडजस्ट करनी थी, एक तो अप्रोप्रिएशन और इसके अलावा सब में आपको पहले का प्रॉफिट भी दिया था। तो पहले हम लोग जो बैलेंस प्रॉफिट ब्रॉट डाउन किया हम लोगों ने लास्ट ईयर का, उसको ऐड कर देंगे सिक्सटी थाउजेंड, जो है वो आपका टोटल आ जाएगा वन लाख फोर्टी थाउजेंड, और इसको हमें नाम देना है प्रॉफिट अवेलेबल फॉर अप्रोप्रिएशन, ठीक है। अब इसमें से हम लोग अप्रोप्रिएशन करते हैं, यानी कि कोई रिजर्व अगर हमें पैसा साइड में रखना है तो वो लेते हैं। तो हमें सब में जनरल रिजर्व भी दिया था, राइट, तो वो हम रिजर्व क्या कर देंगे यहाँ पर माइनस कर देंगे अप्रोप्रिएशंस बोल के। कितना लेना था हमें रिजर्व, सेवेंटी फाइव थाउजेंड, तो अप्रोप्रिएशंस के अंडर में रिजर्व सेवेंटी फाइव थाउजेंड माइनस करूँगा मेरे वन लाख फोर्टी थाउजेंड में से, राइट, तो मुझे क्या मिलेगा, मेरा रिटेन्ड अर्निंग्स। क्या कहेंगे हम इसे, रिटेन्ड प्रॉफिट्स भी कह सकते हैं, रिटेन्ड अर्निंग्स भी कह सकते हैं, ठीक है। अमाउंट आ जाएगा आपका सिक्सटी फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पर हमारा ये जो वर्टिकल फॉर्मेट का क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाता है। सो स्टूडेंट्स, अब आप हमारे WhatsApp ब्रॉडकास्ट ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं for free notes, assignment and all the latest updates related to exams. To join the free WhatsApp group आपको जो है आपका नाम, क्लास और आपका लोकेशन का नाम इस WhatsApp नंबर पर सेंड करना है and you will be added to the WhatsApp broadcast. तो अगर आपको हमारे ये लेक्चर्स पसंद आते हैं तो हमारे वीडियोस को लाइक और Comment करें और इन्हें अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।